कौन लोग हैं जो ये पॉलिसी फ्रेम करते हैं? कभी तो होमवर्क कर लिया करो, या फिर आपने सोच रखा है कि लोगों को परेशान करना है। मैं बात कर रहा हूं एजुकेशन पॉलिसी की। आपने कह दिया कि जो बच्चा थर्टी फर्स्ट मार्च तक, इकतीस मार्च तक छह साल का हो जाएगा, उसी को फर्स्ट में एडमिशन मिलेगी, अदरवाइज नहीं। आपने इस पर होमवर्क किया? नहीं किया। अगर आपने किया होता तो यह पॉलिसी आप बनाते ही नहीं। आप ये पॉलिसी बनाते कि कोई भी स्कूल किसी भी बच्चे को जब तक वो तीन साल का ना हो जाए, थ्री प्लस ना हो जाए, तब तक उसको नर्सरी में एडमिशन नहीं मिलेगा। यह पॉलिसी आप फ्रेम करते, क्योंकि तीसरा साल उसका निकलता नर्सरी में, चौथा साल निकलता एलकेजी में, पांचवा साल निकलता यूकेजी में, और ये जब सिक्स प्लस हो जाता वो फर्स्ट में आ जाता, किसी को कोई दिक्कत नहीं थी। और आपने ये कहा कि इकतीस मार्च से वो बच्चा सिक्स प्लस होना चाहिए, तभी वो फर्स्ट में प्रमोट हो सकता है। जिस बच्चे का बर्थडे दो अप्रैल को होगा, फर्स्ट अप्रैल को होगा, तीन अप्रैल को होगा, मई में होगा, जून में होगा, दो दिन की वजह से उसका साल वेस्ट हो गया। इसलिए मैंने कहा कि आप होमवर्क वाकई करते हो या जो मन में आया कह दिया, कर दिया। ये लोग हैं, इनको तो मानना है जो हमने कह दिया। आपने इसको पहले रिसर्च किया, कितने लोग इससे इफेक्ट होंगे, कितने लोग परेशान होंगे, और परेशान हैं। हमें रोज से सौ से डेढ़ सौ कॉल आ रहा है। वो कहते हैं व्हाट इज दिस, इसमें हमारी गलती क्या है? अब सवाल एजुकेशन डिपार्टमेंट से है। वो पेरेंट पूछते हैं कि आपने हमें एडमिशन दी क्यों फिर? आपको हमें एडमिशन नहीं देनी चाहिए थी जब हमारा बच्चा नर्सरी में एडमिट हो रहा था। वो क्राइटेरिया वहां सेट होना चाहिए था। आज भी अगर आप ये पॉलिसी लेके आते हो, <clears throat> जो बच्चा तीन साल से ऊपर होगा, थ्री प्लस होगा, उसी को एडमिशन दी जाएगी स्टार्टिंग में नर्सरी में, तो ये मसला हल हो गया, वो छह साल में पहुंचते पहुंचते फर्स्ट में पहुंचेगा। लेकिन आज हजारों बच्चे जिनका साल बर्बाद होने जा रहा है, आपकी इस, मैं नलायकी कहूं इसको, या आपने होमवर्क ही नहीं किया। कोई एक लॉजिक आप बता सकते हैं इसका?
नहीं, बोलते नहीं है आप। आप जानते हैं कितने लोग परेशान हैं इससे? यह आपका दायित्व है, जो भी पॉलिसी आप फ्रेम करें वो पब्लिक के इंटरेस्ट में होनी चाहिए। जब आपने ये सोचा, आपके दिमाग में ये उपज आई कि हमने ये पॉलिसी फ्रेम करनी है, ये रूल्स निकालना है, तो आपने सोचा जो बच्चे ऑलरेडी यूकेजी में हैं, अब मार्च के बाद एग्जाम होने हैं, उनको प्रमोट होना है फर्स्ट में, उनको दोबारा यूकेजी में बैठना पड़ेगा। ये सोचा आपने? जबरदस्ती तो नर्सरी में एडमिशन नहीं ले ली थी। हर घर घर में स्कूल तो नहीं है, अपना बच्चा अपने स्कूल में पढ़ रहा है। आप लोगों ने एडमिशन दी आपके रूल के हिसाब से, या फिर आपको मजा आता है लोगों को परेशान करके? जब वो परेशान इतने हो जाते हैं, ब्रिम पे आ जाते हैं, फिर आप उस पॉलिसी को कैंसिल कर देते हो। फिर उनको लगता है हाँ, हाँ, रिलीफ मिल गया, एजुकेशन डिपार्टमेंट जिंदाबाद। ये समझ से परे है आपकी, आपके ये निर्णय। जो भी फैसला लोगों को परेशान करे वो फैसला गलत होता है हमेशा। जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, आप बता दो, अगर ये कहते हैं कि बच्चा फर्स्ट पहुंचने से पहले सिक्स प्लस होना चाहिए, तो आप थ्री प्लस को ही एडमिशन दो नर्सरी में, वो ऑलरेडी सिक्स प्लस पहुंचेगा फर्स्ट में। लेकिन जो बच्चे ऑलरेडी पढ़ रहे हैं, जो बच्चा अभी यूकेजी में है या फिर एलकेजी में भी है, उसको अभी चिंता हो गई है कि मैं फर्स्ट में पहुंचूंगा ही नहीं, मुझे एक साल डबल लगाना पड़ेगा यूकेजी में। एक साल की कीमत समझनी पड़ेगी आपको, एक साल बर्बाद हो जाएगा उन बच्चों का। और नलायकी आपकी है क्योंकि एडमिशन आप ही आपके रूल के हिसाब से हुआ है उनका। इस पर एक बार फिर से गौर कीजिए एजुकेशन डिपार्टमेंट साहब, इस पर एक बार फिर से गौर कीजिए। डायरेक्टर साहब, आपको एक बार गौर करना चाहिए इस पर। लोगों को परेशान करके पता नहीं क्या मजा आता है आप लोगों को, ये मेरी समझ से परे है। जितनी सख्ती से आपने ये फैसला सुनाया है, ये पॉलिसी बनाई है और इसको इंप्लीमेंट करने जा रहे हो, काश इतनी सख्ती, सख्ती से आपने वो फैसले भी किए होते कोरोना के वक्त। No annual charges, no extra charges, only monthly fee. तब वहां आप मोल्ड हो जाते हो, झुक जाते हो, घुटने टेक देते हो। वो रिपोर्ट्स मैंने की हैं, बहुत सारी रिपोर्ट्स की हैं, पागलों की तरह रिपोर्टें की हैं हमने कि शायद आप पर कोई असर हुआ, नहीं हुआ, उसका कोई असर नहीं हुआ था।
मैंने भी एनुअल चार्जेस दिए हैं अपने बच्चों के, मैंने भी एनुअल चार्जेस दिए हैं। हालांकि आपने कहा था no annual charges, no extra fee, लेकिन यह फैसला जब आपने ये पॉलिसी बनाई तो ये समझ से परे थी। पता नहीं कौन लोग हैं जो इस पर काम करते हैं, कौन लोग हैं जो गाइड करते हैं और कौन लोग हैं जिनको ये समझ नहीं आती। इससे कितने लोग परेशान हो जाएंगे, कितने पेरेंट परेशान हो जाएंगे। वक्त है अभी, आपको इस पर एक बार फिर सोचना चाहिए। पॉलिसी ये फ्रेम कीजिए कि जो बच्चा 3 प्लस होगा उसी को स्कूल एडमिशन देगा नर्सरी में। 2 साल के, 2.5 साल के, 2.75 साल के या 3 साल से 1 महीना कम है, 1 दिन कम है, उसको एडमिशन नहीं मिलेगा। इस पर आप सख्त हो जाइए। लेकिन ये बेतुकी पॉलिसी है, बेतुका रूल है कि जो बच्चे ऑलरेडी यूकेजी में पढ़ रहे हैं, अगर वो 31 मार्च से 6 साल के नहीं होते तो उनको फर्स्ट में प्रमोट नहीं किया जाएगा। इसका कोई मतलब नहीं है। उनके बच्चों का साल तो वेस्ट होगा, उसके साथ उन्होंने एक मोटी रकम दी है उन स्कूल वालों को एनुअल चार्जेस के साथ, वो वापस उनको देनी है। बोनस भी दे रहे हो अब आप, आपकी पॉलिसी है, आपके रूल बोनस भी दे रहे हैं। इस पर एक बार फिर से गौर कीजिए जनाब, ये लार्ज पब्लिक इंटरेस्ट का मैटर है, इस पर एक बार फिर से गौर कीजिए। शुभम कुमार के साथ रविंद्र सिंह, the state Sentinel के लिए।